Disney India, मुझे बताओ कि हम सभी को Beyblade Burst के न्यू एपिसोड देखने को कब मिलेंगे। इतने दिनों से हम सभी वही रिपीटेड एपिसोड्स देख रहे हैं और बोर हो चुके हैं।
ऐसा बिल्कुल इमीडिएट नहीं सोचे हैं, बट सोचेंगे।
10 seconds later.
मैंने कुछ पूछा? पूछा मैंने कुछ? हाँ साले, मैंने कुछ पूछा? हाँ पूछा मैंने कुछ? पूछा मैंने कुछ? हाँ?
तो कैसे हो आप सभी? सो गाइज, मैं वापस आ गया हूँ फाइनली। आपका AFS यानी all format series is back. पिछले कुछ दिनों से मेरे एग्ज़ाम्स चल रहे थे जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था और फाइनली एग्ज़ाम्स का दी एंड हो चुका है, तो अब मैं यूट्यूब पर वापसी कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो पर मैं वापस आया हूँ बहुत ही अमेजिंग न्यूज़ के साथ। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखना और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर सेट कर दो हर एक नोटिफिकेशन के लिए। और यार अब 10K भी होने वाले हैं, तो जल्दी से जल्दी 10K subscribers तक हमारे चैनल को पहुंचा दो। So let's begin. Guys, जैसा कि आप सभी जानते हो कि Beyblade Burst Turbo के बहुत सारे एपिसोड्स हैं जो कि बहुत बार रिपीट हो चुके हैं। मतलब कि Beyblade Burst Turbo इस पूरे महीने तो रिपीट होता ही आया है और जनवरी में भी शायद एक हफ्ते वो रिपीट टेलीकास्ट होता रहा था उसका। तो मतलब Beyblade Burst Turbo के जितने भी एपिसोड हैं वो 3-4 बार तो रिपीट हो ही चुके हैं। तो अब हो सकता है कि हम सभी को Beyblade Burst Turbo के नए एपिसोड मार्च के महीने से देखने को मिल जाएं, क्योंकि अभी इस समय एपिसोड नंबर 29 या 28 कुछ चल रहा है। तो हो सकता है कि Beyblade Burst Turbo के न्यू एपिसोड सब मार्च में कंफर्मली हमको देखने को मिले। मैं इस बात पर 95% श्योर हूँ कि हमें Beyblade Burst Turbo के न्यू एपिसोड्स मार्च में देखने को मिलेंगे। तो फाइनली अब जो हमारा वेट है वो आखिरकार मतलब ख़त्म हुआ। बहुत मतलब इतने मतलब कि मुझे तो डायलॉग तक याद हो गए होंगे बहुत सारे कैरेक्टर्स के, इतनी बारी मैंने रिपीट एपिसोड्स देखा। और गाइस, कमेंट सेक्शन में मुझे ये भी बता देना कि जो Beyblade V Force है, क्या आप मॉर्निंग में Beyblade V Force देखते हो या नहीं, बस ऐसे ही पूछ रहा हूँ। तो thank you so much for watching this video. आज के वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ, और अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर सेट कर दो हर एक नोटिफिकेशन के लिए। तो चलो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, stay tuned.